नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vikram V Singh और मेरे इस YouTube चैनल पे फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लास्ट वीडियो के अंदर हम सभी लोगों ने मिलकर सीखा था कि जो हमारे आईपी कैमरे होते हैं उनका अगर हमको सिलेक्शन करने का है तो हम किस तरह से कर सकते हैं और उनका जो कॉन्फ़िगरेशन करने का है तो हम किस तरह से उनका कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि PoE switch, second NVR, third hard disk, इन तीन चीज का अगर अपने को सिलेक्शन करने का है तो हम कैसे कर सकते हैं। एक हम आईपी कैमरा लगाते हैं तो कितना रिकॉर्डिंग जो है वो आईपी कैमरा करता है और कितना हार्ड डिस्क का रिक्वायरमेंट रहता है। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर मैं आपको ओनली टू एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं। नंबर एक डहुआ, नंबर टू Hikvision, कि आप इन दोनों की सहायता से अपना कोई भी जो प्रोजेक्ट है अच्छी तरह से आप उसका स्टडी कर सकते हो। चलिए दोस्तों स्टार्ट। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि देखिए Hikvision के सॉफ्टवेयर के ऊपर। तो हमारा जो Hikvision का जो सॉफ्टवेयर है उसके लिए अपने को गूगल क्रोम को ओपन करने का है और यहाँ से अपने को गूगल में हम जाएंगे और यहाँ पे Hikvision का जो टूल कैलकुलेटर है वो यहाँ पे हमको गूगल के अंदर सर्च करने का है। उसके बाद में फर्स्ट जो लिंक आएगा देखिए स्टोरेज एंड नेटवर्क कैलकुलेट, उसको हमको ओपन कर लेने का है, ठीक है ना। ये देखिए ये ओपन हो गया है। यहाँ पे आप देखिए ये जो प्लस का निशान है, यहाँ से आप प्लस पे आप क्लिक करोगे तो एक नंबर का जो कैमरा है वो ऐड होगा। फिर आप यहाँ पे दोबारा क्लिक करोगे तो दूसरा कैमरा उसी टाइप से थ्री और ये फोर। ओके, हमने यहाँ पे लास्ट वीडियो जो था उसके अंदर हमने चार कैमरे का आपको डेमो दिया था। तो यहाँ पे भी मैं चार कैमरे जो हैं वो चार कैमरे यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और चार कैमरे का मैं आपको बताता हूँ कि चार कैमरा जो है उसके अंदर कितना अपना हार्ड डिस्क यूज होगा और कितना एम बी पी एस इसके अंदर यूज होने वाला है। यहाँ पे हमने टाइप कर दिया, देखिए चैनल नंबर एक, दो, तीन और चार। वीडियो स्टैंडर्ड जो है वो हमेशा से ही पाल रहता है, एन टी एस सी नहीं रहता है। ओके, अपने को पाल ही सिलेक्ट करने का है। अभी एनकोडिंग मोड, एनकोडिंग मोड के लिए हम बात करें तो Hikvision के अभी जितने भी कैमरे आ रहे हैं अभी लेटेस्ट वाले वो 265 प्लस हैं। ओके, लास्ट वीडियो था उसके अंदर भी हमने 265 के ऊपर ही बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको देख सकते हो। और उसके बाद में अपना डहुआ है या CP Plus है तो वो जो कैमरे हैं वो 265 वाले हैं। तो यहाँ से हम 265 में हम पहले देखते हैं कि भाई अगर हम 265 वाले अगर कैमरे लगाते हैं तो उसके अंदर कितना रिकॉर्डिंग होता है और कितना एम बी पी एस वो कंज्यूम करता है। तो यहाँ से मैंने जो था एनकोडिंग मोड 265 लिया है सभी का। उसके आगे हम जाएंगे तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन है रेजुलेशन का। अभी यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट रेजुलेशन है, जो भी आपने कैमरा लगाया है, ठीक है ना। तो हमने तो हम हमारा जो है वो टू एम पी का कैमरा था, तो यहाँ से हम two M P one zero eight zero P जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। चार के चार कैमरे टू मेगापिक्सल के हैं और इसके अंदर आप दस कैमरे ऐड कर सकते हो। देखिए यहाँ पे चैनल नंबर जो है दस कैमरे तक आप यहाँ पे प्रोजेक्ट बना सकते हो, दस कैमरे तक का। फ्रेम रेट जो है हमारे कैमरे के अंदर 25 एफ पी एस पे ही रहता है ज़्यादातर। अगर आपको कम ज़्यादा करने का है, आपका अगर कैमरे का एफ पी एस अगर कम है तो आप यहाँ से कर सकते हो, नहीं तो हमारे जो कैमरे हैं वो 25 एफ पी एस के ही हैं। ओके, अभी यहाँ पे देखिए इसका जो बिट रेट है वो 2048 दिखा रहा है यहाँ पे। ओके, अभी नीचे हम बात करते हैं, अगर देखिए यहाँ पे हम हार्ड डिस्क का कैलकुलेट सेविंग टाइम, ओके, यहाँ पे देखिए सेट ए डिस्क, यहाँ पे अगर आप वन टी बी हार्ड डिस्क लगाते हो तो चार कैमरे का फोर डे का रिकॉर्डिंग होता है। उसी हिसाब से जैसा भी आपको लगाने का है हार्ड डिस्क आप यहाँ से कैलकुलेट करके देख सकते हो। कैलकुलेटेड डिस्क, अगर आपको यहाँ डे के हिसाब से करना है, भाई सपोज करिए अपने को तो दस दिन का रिकॉर्डिंग चाहिए, तो दस दिन के अंदर अपना कितना हार्ड रिकॉर्डिंग होगा, टू पॉइंट थ्री टी बी के करीब कुछ लगेगा इसके अंदर। यहाँ पे आप टू टी बी रख रहे थे तो नौ, नौ दिन का रिकॉर्डिंग यहाँ पे शो कर रहा था, तो ये तो सेम ही है। कैलकुलेटेड बैंडविड्थ, अभी बैंडविड्थ की बात करते हैं तो अगर हमने चार कैमरे लगाए हैं तो ट्वेंटी एम बी पी एस जो है हमको रिक्वायरमेंट रहेगा। आप कोई भी जो आपका एन वी आर है वो पचास एम बी पी एस से अगर ज़्यादा होता है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा इसके अंदर। और पी ओ ई स्विच की बात करें तो टेन बाई हंड्रेड वाले अगर आप पी ओ ई स्विच लगाते हो तो उसके अंदर भी आपका जो कैमरा है उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ये तो है हमारा Hikvision का टूल। इसका जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक करके ओपन करके आप देख सकते हो। यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है, इसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा, ठीक है ना। और नहीं तो आप यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे भी जाके आप इसको डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड भी कर सकते हो गूगल के अंदर जाके। मैं बता देता हूँ, डहुआ स्टोरेज कैलकुलेटर, ओके, यहाँ पे आपको क्लिक करने का है, फर्स्ट ऑप्शन है कैलकुलेटर डहुआ, ठीक है ना। ये वाला जो सॉफ्टवेयर है आपको यहाँ से click to download tool box, ठीक है ना, यहाँ पे क्लिक करोगे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है ना। उसका जो ई एक्स है मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।
और इधर अपने को हमारा जो Hikvision का जो सॉफ्टवेयर था वो तो आपको ऐसे ही उसके अंदर मालूम पड़ जाता था, मगर इधर अगर अपने को डिस्क कैलकुलेट करने का है तो यहाँ से पहले इसको लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है ना। यहाँ से आपको साइन अप करना पड़ेगा, अकाउंट जो बनाना पड़ेगा। मैंने यहाँ पहले ही बनाया हुआ है तो मैं यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ अपना अकाउंट, और जो आप पासवर्ड दोगे वो पासवर्ड डाल के आपको यहाँ से इसको लॉगिन करना पड़ेगा। उससे पहले आप इसके अंदर कैलकुलेट नहीं कर पाओगे। लॉगिन हो जाने के बाद में आपको जो भी आपको यहाँ से सॉफ्टवेयर जो है अपना डिस्क कैलकुलेट वाला, वो आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेने का है। आप जब उसको इंस्टॉल कर लोगे तो यहाँ पे माई टूल जो है यहाँ पे आपको दिखाएगा। देखिए ये रहा डिस्क कैलकुलेट, यहाँ पे आपको इसके ऊपर क्लिक करने का है, ये ओपन हो जाएगा। Add streaming one two three four. यहाँ पे भी मैं आपको चार कैमरे का एग्जांपल बता देता हूँ। ये चैनल नंबर वन और ये चैनल नंबर टू और ये चैनल नंबर थ्री और ये चैनल नंबर फोर। ओके, कंप्रेस की बात करें तो वही 265 और यहाँ पे भी 265 और ये अपना 265 और यहाँ से अपना 265। ओके, रेजुलेशन की बात करें, जो भी आपने कैमरा लगाया है यहाँ पे वन एम बी, हम टू एम पी की बात करने वाले हैं। ये टू एम पी, ओके, ये टू एम पी और ये यहाँ से टू एम पी। ओके, और फ्रेम रेट जो है ये थर्टी दिखा रहा है यहाँ पे, हम ट्वेंटी फाइव सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हमने Hikvision का जो हमारा सॉफ्टवेयर था उसके अंदर भी ट्वेंटी फाइव ही सिलेक्ट किया था, तो यहाँ से ट्वेंटी फाइव। ओके, ये बिट रेट दिखा रहा है यहाँ पे, और ये जो देखिए थोड़ा जो एम बी पी एस है ये थोड़ा कम दिखा रहा है, वहाँ अपना ट्वेंटी एम बी पी एस दिखा रहा था चार कैमरे का, और ये अपना कुछ सेवनटीन के करीब यहाँ पे दिखा रहा है। ओके, उसके बाद में यहाँ पे देखिए अगर आप एक दिन का रिकॉर्डिंग करते हो तो आपको इतना हार्ड डिस्क का रिक्वायरमेंट रहेगा। ओके, जैसे जैसे आपको यहाँ पे दिन बढ़ाओगे, अगर हम दस दिन की बात करें तो अपना टू टी बी के अंदर अपना दस दिन का रिकॉर्डिंग हो जाएगा। यहाँ पे अपने को डे काउंट करना है तो भाई यहाँ पे अपने को कितना हार्ड डिस्क लगाना है, वन टी बी के अंदर कितना होगा, मतलब कि पाँच दिन का रिकॉर्डिंग रहेगा दस दिन के अंदर। और एम बी पी एस जो है वो आपको एम बी पी एस यहाँ पे मालूम पड़ ही गया है कि भाई अपने को कितना एम बी पी एस की इसके अंदर रिक्वायरमेंट रहेगा। अभी हम बात करते हैं अगर 265 प्लस वाले अगर हम कैमरे लगाते हैं, ये हमारा जो है सॉफ्टवेयर बराबर, यहाँ पे हम चेंज करते हैं कि भाई हम 265 प्लस वाले लगाते हैं तो कितना उसके अंदर अपने को डिफरेंट पड़ने वाला है। तो मैं यहाँ 265 प्लस कर देता हूँ सबको। ओके, उसके बाद में यहाँ कैमरा जो है हमको दोबारा से सिलेक्ट करना पड़ेगा। कैमरे जो हैं यहाँ टू एम बी पी एस का मैं वन ज़ीरो एट ज़ीरो जो है दोबारा से सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है ना।
दोस्तों, अभी तक भी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के टेक्निकल वीडियो जो हैं आपको मिलते रहेंगे। ये देखिए, मैंने जो था 265 प्लस वाले अगर मैंने कैमरे लेता हूँ तो बैंडविड्थ जो है अपना वो काफ़ी मतलब कि मानिए यहाँ पे 600 या 700 एमबीपीएस जो है वो कुछ कम हो जाता है। दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज का जो वीडियो था आपको बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि आज के वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिया है कि आपको अगर हार्ड डिस्क का आपको रिक्वायरमेंट है तो आप कितना हार्ड डिस्क जो है अपने एनवीआर के अंदर लगा सकते हो। पीओई स्विच का भी मैंने आपको बता दिया, एनवीआर का भी मैंने आपको बता दिया। इसी तरह से CP Plus का भी एप्लीकेशन आता है, यूएनवी का भी एप्लीकेशन आता है, और Seagate जो हार्ड डिस्क है उन वो कंपनी ने भी कैलकुलेटर बनाया हुआ है। अगर आपको वो सॉफ्टवेयर चाहिए तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्टली अपने मोबाइल के अंदर उनको डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि आईपी कैमरे तो अभी लगाने हमने सीख लिए, मगर होता क्या है जब भी कोई आईपी कैमरे को आप इंटरनेट के साथ में कनेक्ट करते हो तो आपका जो एनवीआर है वो तो ऑनलाइन हो जाता है, मगर आपके जो आईपी कैमरे हैं वो सभी बंद हो जाते हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर प्रैक्टिकली हम लोग सीखेंगे कि ऐसा होता क्यों है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद।